Hello everyone, welcome to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope कि बहुत अच्छे होंगे। तो देखिए, आज के वीडियो में ना हम बात करने वाले हैं अगेन ऑब्वियसली PhD एप्लीकेशंस की, बट आज जिस इंस्टीट्यूशन की हम बात करेंगे वो है ट्रिपल IT, जो कि नया रायपुर या बेसिकली छत्तीसगढ़ में है। So it is international institute of information technology, right. वैसे पूरा नाम आपको दिख रहा है, और इसे डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी के नाम पे बेसिकली अभी एड ऑन किया गया या something like that, but basically it is triple I T, right. So इसी की नोटिफिकेशन है लेटेस्ट, उसी को हम डिस्कस करने वाले हैं। उसके लिए ऑब्वियसली आपको सबसे पहले इनकी वेबसाइट पे विजिट करना होगा, which is triple I T N R dot A C dot in. Links आपको डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मिल जाएंगी, आप उसे चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे ऐसे ही कुछ न्यूज़ हैं, आप चाहें तो वैसे देख सकते हैं। और यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो आपको दिख भी जाएगा, वैसे एक ये इंटर्नशिप वाला है, बट ओके इसकी भी लास्ट डेट है अभी। So if you are interested in this internship तो आप इसे देख सकते हैं। It is outreach internship program है। सो ये क्योंकि ये मूव हो रहा है तो आप इसे देख लीजिएगा। और यहाँ पे PhD वाला भी है, ये लिंक वगैरह है, तो हम ओपन करके देखेंगे तो it would be better for us. तो वैसे फ़िलहाल इस पोस्टर से जितना आपको दिख रहा है उसे अगर बात करें तो थर्टी अप्रैल लास्ट डेट होगी अप्लाई करने की, ठीक है। उसके बाद लिस्ट आएगी, फिर रिटन टेस्ट और इंटरव्यूज से रिलेटेड नोटिस है आएगा, या basically it is on fourteen June, तो फोर्टीन जून को written test and interviews mention है। M S research and PhD program या PhD एडमिशन के लिए नोटिफिकेशन है, ऑटम जो नया सेशन बेसिकली है उसके लिए। सब्जेक्ट्स या डिसिप्लिन्स की बात करें तो C S C, E C E है, उसके अलावा ह्यूमैनिटीज़ है, मैनेजमेंट है, फिजिक्स है, मैथ्स है। तो लेटेस्ट अपडेट में अगर आपने देखा हो यहाँ पे भी नोटिफिकेशन है, तो आप इस पे भी डायरेक्टली क्लिक कर सकते हैं। एंड इंटर्नशिप प्रोग्राम का जो मैंने बोला वो यहाँ पे आप इसे क्लिक करके देख सकते हैं, ठीक है। दोनों ही नोटिफिकेशन अभी डेट्स हैं, सो अच्छा है, आप चेक कीजिए। देन यहाँ पे क्लिक कीजिए या अनाउंसमेंट सेक्शन में यहाँ पे दिख रहा है आपको वही चीज़ M S research and PhD, तो इसी पे क्लिक करते हैं और ओपन करते हैं और फिर देखते हैं इसको। तो देखिए ये है डेडिकेटेड पोर्टल, इसके लिंक भी डायरेक्टली है कमेंट्स, सॉरी कमेंट्स में नहीं, डिस्क्रिप्शन सेक्शन में है। कॉन्टैक्ट की यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन है, इसे देखिए और कोई भी इशू है तो आप इन्हें कॉन्टैक्ट कीजिए, मेल कीजिए। PhD के लिए it is P H D admission at the rate triple I T N R dot A C dot in, ठीक है। सो ये बहुत हेल्पफुल होता है क्योंकि यूजुअली मेल्स का रिप्लाई आता है कई इंस्टीट्यूशन से, ठीक है। तो अब देखिए अप्लाई करना होगा तो आप क्लिक here to apply पे क्लिक कीजिएगा और आपके सामने ये पेज ओपन होगा जो कि अभी ओपन हो रहा है। सो उसकी भी लिंक डायरेक्टली डिस्क्रिप्शन में है, तो आप उसके थ्रू भी विजिट कर सकते हैं, राइट। सो ये है वो पेज।
यस, तो देखिए अभी भी ये थोड़ा सा हो रहा है अभी लोड, बट या ये सारी कुछ इन्फॉर्मेशंस हैं जो आप देख सकते हैं। ओपन हो जाएगा आपके में, मेरा नेटवर्क इशू हाँ हो गया। सो यहाँ से आप रजिस्टर नाउ कर सकते हैं। मेल और कॉल का भी ऑप्शन है, इन केस कोई इशू है आपको तो आप ये भी कर सकते हैं। तो वापस हम होम पेज पे या इस पर्टिकुलर लास्ट पेज पे विजिट करेंगे। सो यहाँ पे और इन्फॉर्मेशन भी है। So triple I T Naya Raipur invites applications for admission to M S research and P H D programs. कुछ डिसिप्लिन्स में गोल्स वगैरह है, ओवरव्यू है, ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। हम अब जो डेट्स वगैरह हैं उनकी बात करेंगे। So talking about the important dates, start हुआ है कब से? सो नाइन्थ मार्च से स्टार्ट हुआ है। Closure of online applications thirty April, तीस अप्रैल तक आप चाहें तो अप्लाई कर सकेंगे। शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स की लिस्ट आएगी फोर्टीन्थ मई को। रिटन टेस्ट एंड इंटरव्यू इंटरव्यू है फोर्टीन्थ जून को। देन रिजल्ट है ट्वेंटी फर्स्ट जून को आने वाला। ठीक है, एडमिशन का या एप्लीकेशन का प्रोसेस क्या होगा? ऑब्वियसली आपको ऑनलाइन फिल करना है। ऑनलाइन जो पोर्टल है उस पर अभी हमने देखा भी उसको, एंड उसके बाद ऑब्वियसली आपको अपनी डिटेल्स वगैरह देनी होगी, एप्लीकेशन कंप्लीट करना होगा, देन पेमेंट आपको करना होगा, राइट। फुली सबमिट हो जाए तो प्लीज़ आप पेमेंट की रिसीप्ट ज़रूर रखिएगा, एक्नॉलेजमेंट रखिएगा, और साथ में एप्लीकेशन फॉर्म का जो पूरा होगा ना फाइनल प्रिंट, वो भी अपने पास ज़रूर रखिएगा। प्रिंट नहीं तो एटलीस्ट सेव कीजिए एंड प्रिंट कराएंगे तो बेटर होगा, बिकॉज़ वो लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा होता है। पीडीएफ कहीं मिस हो गई तो वैसे तो जैसा मन आपका। सो येस, उसके बाद है कि एप्लीकेंट अगर आप एक से ज़्यादा डिसिप्लिन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं सो आपको रजिस्टर सेपरेटली करना होगा, पेमेंट सेपरेटली करना होगा, बट हाँ आप सेम ईमेल आईडी को यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद है कि एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने से पहले ऑब्वियसली ब्रोशर ज़रूर पढ़िए, इन्फॉर्मेशन देखिए और उसके बाद ही फिल कीजिए। कोई भी क्लैरिफिकेशन है तो आपको इस ईमेल आईडी पे मेल करना है, आपको क्लैरिफिकेशन मिलेगी। और फिर यहाँ पे देख सकते हैं आप, क्लिक here, यहाँ पे ब्रोशर के लिए यहाँ क्लिक कीजिए। स्पॉन्सरशिप लेटर, स्पॉन्सरशिप लेटर अगर आप चाहें स्पॉन्सर्ड कैटेगरी वाले जो भी हैं तो यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। एनओसी आप डाउनलोड करने के लिए इस पर क्लिक कर सकते हैं। तो हम इंफॉर्मेशन ब्रोशर को डाउनलोड करते हैं। यस, तो ये है इंफॉर्मेशन ब्रोशर और ये है इनका कैंपस। तो यहाँ पे नाम वगैरह, एड्रेस वगैरह सब चीज़ें हैं। अब यहाँ पे प्रोग्राम्स लिखे हुए हैं। So disciplines in which PhD program will be offered are, सबसे पहले सी एस सी है, then E C that is electronics and communication, then physics, maths, humanities and management. M S research किसमें? So it will be offered in any discipline of C S C and E C E, right. So basically C S C और ई सी ई के सभी ब्रांचेज में M S research program available है या अलाउड है। सो पी एच डी की कैटेगरीज ऑब्वियसली या तो आप इंस्टीट्यूट के स्कॉलर होंगे, राइट। सो आप ऑब्वियसली फुल मतलब फाइनेंशियल असिस्टेंटशिप आपको इंस्टीट्यूट की तरफ से मिलेगी। और ये अवेलेबिलिटी सिर्फ फोर डिपार्टमेंट्स में फ़िलहाल के लिए हैं, डिसिप्लिन्स में हैं, सी एस सी में, ई सी ई में, ह्यूमैनिटीज़ में एंड मैथ्स में। बाकी जो भी थे जैसे मैनेजमेंट था उसमें आपको इंस्टीट्यूट स्कॉलर बनने का मौका नहीं मिलेगा। उसमें या तो आपको फेलोशिप मिल रही हो इंडिविजुअल फेलोशिप जैसे C S I R U G C किसी भी आपके एजेंसी से हो सकती है, जे आर एफ हो आप या स्पॉन्सर्ड अगर हैं तो आप देख सकते हैं। सो स्पॉन्सर्ड कैटेगरी के कैंडिडेट्स को भी येस आप एम्प्लॉयड होते हैं बेसिकली, आपको ट्रिपल आई टी रायपुर की तरफ से नहीं मिलेगा कोई भी financial support. Then project staff, deputation, सारे ही ऑप्शंस अवेलेबल हैं। Then talking about M S research, तो इसमें भी आप पढ़ सकते हैं अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो, ठीक है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया PhD के लिए masters degree, yes, good academic record हो, फर्स्ट डिवीजन मार्क्स हो, बैचलर्स और मास्टर्स दोनों में, तो यूजी पीजी में सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा मार्क्स होने चाहिए। और उसके अलावा all candidates seeking admission under institute scholar category shall have to possess requisite marks या ग्रेड्स। ओके, सो अगर आप PhD इंजीनियरिंग में चाह रहे हैं तो आपके पास नेट ज़रूर होना चाहिए या गेट होना चाहिए। It may be GATE, UGC NET और C S I R NET. Then science या मैथ्स का है तो फिर ये है, इनमें से कुछ होना ही चाहिए। एंड एच एस एस के लिए U G C NET, C S I R NET और ये सारी चीज़ें। एंड ऑब्वियसली जब स्क्रीनिंग होगी तो हायर क्राइटेरिया को भी प्रेफर किया जा सकता है। सो ये चीज़ें थी। उसके बाद आप अगर इंडिविजुअल फेलोशिप के लिए अलाउ कर अप्लाई करने वाले हैं तो उसके लिए आपके पास ऑब्वियसली जे आर एफ होना चाहिए, किसी इंस्टीट्यूशन से फेलोशिप आपको मिलनी चाहिए। इसी तरह अलग अलग कैटेगरी के लिए अलग अलग इन्फॉर्मेशन है। देन एम एस रिसर्च के लिए लिखा हुआ है, बी ई बी टेक हो आप सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ, या अगर एम एस सी किया है या इक्विवेलेंट कोई डिग्री है with sixty percent marks then you can apply. और रिलैक्सेशन जैसे मिलता है सी एस टी को वैसे मिलेगा। देन और भी कुछ चीज़ें हैं तो देख लीजिए। सो प्रेफर किसे किया जाएगा? सो फिर थर्टी फाइव ईयर्स से लेस अगर आपकी एज है तो मतलब बेसिक वो प्रेफर करेंगे आपको, ज़्यादा वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, ऐसा कोई बाउंडेशन नहीं है या बार नहीं सेट किया है, बट स्टिल प्रेफर वो इन्हीं को करेंगे। सो अगर आप थर्टी फाइव से कम हैं तो आप ज़रूर अप्लाई कीजिए अगर आप एलिजिबल हैं तो। ड्यूरेशन आपको पता है कितना होता है, डेट्स मैंने ऑलरेडी बता दी। यहाँ पे है एरियाज़, तो एरियाज़ आप ज़रूर देख लीजिएगा। सी एस सी है, देन ई सी ई है, ह्यूमैनिटीज़ के लिए कॉग्निशन एंड लैंग्वेज है, ई एल टी है, इंडियन राइटिंग इन इंग्लिश है, वुमेन स्टडीज़ है, फिल्म स्टडीज़ है, psycho analysis and literature. Physics के लिए, मैथ्स के लिए और मैनेजमेंट के लिए ये सारे एरियाज़ हैं, आप देख सकते हैं। प्रोसेस आपको मैंने ऑलरेडी बताया, आप वन बाय वन प्लीज़ पढ़ ज़रूर लीजिएगा, उसके बाद अप्लाई कीजिएगा। कोई भी इशू ताकि आए तो आप कंटेक्ट कर सकें। देन एप्लीकेशन सबमिट करने के बाद आपके लिए कुछ यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस थे। देन फ़ी स्ट्रक्चर, सो कुछ कमेंट्स रिलेटेड थे इससे कि फ़ी स्ट्रक्चर इंक्लूड किया जाए वीडियो में, तो okay I will try, but usually अगर इसमें होता है पीडीएफ में तो इंक्लूड uh, किया जाता है, बट कई बार नहीं होता है, सो इसलिए नहीं इंक्लूड करते क्योंकि वो इम्पोर्टेंट उनके लिए होगा जो एडमिशन ले लेंगे। ज़्यादातर लोग ऑब्वियसली हर इंस्टीट्यूशन में इंटरेस्टेड नहीं होते हैं। सो टॉकिंग अबाउट दिस, तो आप यहाँ देख सकते हैं caution money total twelve thousand, one time fee जो एडमिशन टाइम पे लगेगी it is seven thousand four fifty.
देन सेमेस्टर फ़ी जो आपकी हर सेमेस्टर लगेगी शायद, so it is thirty thousand three fifty and hostel charges per semester it is twenty six thousand three forty five. तो फर्स्ट टाइम टोटल लगेगी seventy six thousand one forty five. बाकी हॉस्टल और मतलब अब आप देख लीजिए, बाकी हॉस्टल नहीं लेंगे तो नहीं लगेगा उतना। देन वन टाइम फ़ी है तो आगे आप काउंट कर सकते हैं कि आपकी नेक्स्ट सेमेस्टर में कितनी लगेगी। देन यहाँ एनेक्शोर्स है, एनओसी का फॉर्मेट है, देन स्पॉन्सरशिप स्पॉन्सरशिप लेटर है। तो यस, ये कुछ इन्फॉर्मेशंस थी। तो अब हम एक बार होम पेज पे फिर से विज़िट करते हैं। तो यस, इस पर एक इन्फॉर्मेशन और थी जो मुझे देनी थी आपको, वो ये कि अगर आप इंस्टीट्यूट के फेलो हैं, जैसे हमने देखा ना फुल टाइम वाले इंस्टीट्यूट वाले जो कैंडिडेट्स होंगे, आपको thirty one thousand per month मिलेगा, ठीक है। जी हाँ, रिसर्च असिस्टेंटशिप या फेलोशिप जो भी कहिए, इंस्टीट्यूट की तरफ से आपको thirty one thousand per month मिलेंगे। और बाकी जो चारे वगैरह होता है that is different, but overall institute की तरफ से you will get rupees thirty one thousand per month. So yes, I hope कि आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल गई होंगी जो इंपॉर्टेंट है। एल्स कोई भी इशू होता है तो आप इन्हें प्लीज़ मेल ज़रूर कीजिए for authentic and official information, I I would say. So yes, ये था वीडियो, हेल्पफुल लगा तो then you can like the video, share the video, नहीं तो you can dislike the video, but please do not forget to subscribe the channel. So that is it, thank you so much.